हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Trusthikakitchens में। तो फ्रेंड्स, आज आपको हम बताएंगे कि घर में ही हम किस तरीके से अपना फेशियल कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल सस्ते में, बिल्कुल फ्री में और बहुत ही ज़्यादा हम सुंदर दिख सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, सुंदर सभी लोग दिखना चाहते हैं, सभी चाहते हैं कि हम हटकर दिखे और हमारा कलर सबसे अच्छा हो, साफ़ हो और बिल्कुल शाइनिंग वाला हमारा चेहरा दिखे। हमारी स्किन पर कोई भी दाग धब्बा ना हो, हमारा चेहरा बिल्कुल साफ और क्लीन हो। और फ्रेंड्स, सभी लोग चाहते हैं हमारी स्किन पर ग्लो आए और हमारा चेहरा चमकता हुआ नज़र आए। तो फ्रेंड्स, आप इस रेमेडी को अप्लाई करोगे, आप अपनी स्किन के ऊपर, आप अपने हाथ पाँव के ऊपर, गर्दन के ऊपर, आप इसको कहीं भी अप्लाई कर सकते हो। आपके जितनी भी आपकी डल स्किन है, डेड स्किन है, वो सब निकल जाएगी और आपका चेहरा बहुत ही अच्छे से गोरा, सॉफ्ट और क्लीन हो जाएगा। इस रेमेडी को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इस रेमेडी को आप पूरा देखिए, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। और चैनल पर पहली बार आई है तो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाले video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, हम इस रेमेडी को बनाने के लिए लेंगे टमाटर। टमाटर हमारे घर पर हमें बहुत ही इजीली मिल जाता है, नॉर्मल हमारे किचन में रहता है। तो हम यहाँ इसको टमाटर का यूज़ करेंगे इस रेमेडी के अंदर। तो टमाटर हमें रेड कलर का लेना है, जिसके अंदर जूस हो, यानी भरपूर इस टमाटर के अंदर रस होना चाहिए। रस ही हमें इस अप्लाई करना है हमारी स्किन के ऊपर। और साथ ही में फ्रेंड्स, हम लेंगे कटोरी। कटोरी में हम डालेंगे आधी चम्मच के करीब चीनी। तो इससे हमारी स्क्रब भी हो जाएगी और साथ ही में हमारे चेहरे पर फेशियल भी हो जाएगा। चीनी से फ्रेंड्स क्या होता है कि हमारे चेहरे के ऊपर, हमारी स्किन के ऊपर जितने भी डेड स्किन है या फिर हमारी डल हुई स्किन है तो वो निकाल देगी। और इसके साथ ही हम लेंगे चार से पाँच बूंद शहद। शहद हमारी स्किन पर ग्लो लाने का काम करता है, साथ ही में रूसी को हटाते हैं। तो हमें फ्रेंड्स इसका ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, सिर्फ दो से या तीन या फिर चार से पाँच बूंद लेना है। और अब हम इस जो हमने कटिंग किया था टमाटर को, तो एक भाग हमें साइड में रख देना है और एक भाग हम इस रेमेडी में यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो हमने इस टमाटर का भाग कट किया है तो उसको हमें इस तरीके से इस कटोरी के अंदर डिप करना है और चीनी को इस रस के साथ अच्छे से घुलने तक हमें इसमें इस तरीके से मिलाते रहना है। जब हम फ्रेंड्स इस टमाटर के साथ चीनी को मिलाकर हमारी स्किन के ऊपर हम इसको फेशियल करेंगे तो हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा चमक मारने लग जाएगी, हमारी स्किन के ऊपर ग्लो आएगा। साथ ही में जो हमारी डेड स्किन है वो निकल जाएगी और हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा साफ़ और सॉफ्ट हो जाएगी।
तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, चीनी लगभग घुल चुकी है और अब इसमें हम डालेंगे नींबू। नींबू फ्रेंड्स हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना, सिर्फ दो बूंद हमें इसमें डालनी है नींबू की। नींबू से क्या होता है कि धूप की वजह से हमारे स्किन के ऊपर कालापन आ जाता है, मेल आ जाती है, यानी जमी हुई गंदगी को ये हटाता है। और इसके साथ ही हम मिलाएंगे हल्दी। हल्दी हमारे स्किन के ऊपर ये काम करेगी फ्रेंड्स कि हमें हमारी स्किन के ऊपर कहीं भी फुंसी है, दाग धब्बा है या, या फिर जो फुंसी होती है वो बीच में से मतलब रेशेदार फुंसी होती है, तो उसके ऊपर ये एक ट्रीटमेंट का काम करेगी। उससे हमें ये इस रेमेडी को अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे हमें दर्द नहीं होगा, ना ही कुछ जलन की महसूस होगी, हमें बहुत ही अच्छा फील होगा। तो इसलिए यहाँ पे हमने हल्दी ली है। और साथ ही में फ्रेंड्स हल्दी हमारी त्वचा को बहुत ही अच्छे से चमकाती है, त्वचा का कलर निखारती है। तो यहाँ हमें इस तरीके से इन सभी चीज़ों को आपस में मिलाकर इस टमाटर के साथ इस तरीके से अप्लाई करना है। और उसके बाद हमें हमारी स्किन के ऊपर, आप चाहे तो हाथ पाँव के ऊपर, गर्दन के ऊपर इस तरीके से फ्रेंड्स हमें फेशियल करना है इस टमाटर से। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं मेरा हाथ बता रही हूँ डेमो के लिए, तो आप अपनी स्किन के ऊपर कहीं भी यूज़ कर सकते हो, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बिल्कुल नेचुरल तरीके से बनाई है। तो आप भी इस तरीके से अपना फेशियल घर पर खुद कर सकते हो और इससे 10 मिनट तक करने के बाद आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक बार अपने आप की स्किन है जो बहुत ही अच्छे से चमक मारने लग जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें जहाँ ये चीनी हमने रखी थी थोड़ी-थोड़ी, तो उस चीनी को घुलने तक हमें इस टमाटर का इसी तरीके से मसाज करनी है हमारे चेहरे पर, हमारे हाथ पाँव के ऊपर। तो देखिए फ्रेंड्स, कम से कम हमें 5 से 10 मिनट लग जाता है इस प्रोसेस को करने से। और उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से हमारी स्किन हो जाएगी। और अब मैं मेरे हाथ को धोकर बताती हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप डेमो देख सकते हो लाइव। ये देखिए मेरे हाथों में इतनी अच्छी चमक आ गई है। तो सेम इसी तरीके से आपका चेहरा भी बिल्कुल साफ और चमक मारने लग जाएगा। आपके चेहरे पर डेड स्किन है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी
और साथ ही में आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा गोरा हो जाएगा। तो इसी के साथ फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहेगी।
मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching.